हेलो जय हिंद, Shri mahalaxmi COMMANDO ACADEMY Karnataka Belgaum के तरफ से आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज आपके लिए लेकर आया हूँ 2015, 16, 17 में बहुत ज़्यादा बार रिपीट होगा इंडियन आर्मी का एग्जाम में, वही क्वेश्चन लेकर आए हूँ। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपका 17 अप्रैल एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए आज लेकर आया हूँ। तो दोस्तों जो बंदा 17 अप्रैल एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो उसके लिए तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जरूर शुरू से लेकर लास्ट तक बहुत ही अच्छा तरह पढ़ लीजिए। और जो बंदा हमारा चैनल में नया हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि डेली के डेली आपका फिजिकल एंड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आऊँगा। तो दोस्तों जरूर हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। तो दोस्तों देख लीजिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। तो दोस्तों पहला नंबर क्वेश्चन आपका स्क्रीन में आ गया है, देख लीजिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या है। पहला नंबर क्वेश्चन क्या है देख लीजिए, in which of the following gases is sound speed maximum. देख लीजिए निम्नलिखित में किस गैस का ध्वनि की गति अधिकतम होता है, बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए, कौन सा गैस के अंदर ध्वनि का गति अधिकतम होता है बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा बोलो। तो दोस्तों यहाँ पे जो बंदा ऑप्शन बी को चुना, हाइड्रोजन को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question where is the central drug research institute located. देख लीजिए केंद्रीय आबादी अनुसंधान संस्था कहाँ पर स्थित है, बता दीजिए कहाँ स्थित है। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन डी को चुना, लखनऊ को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट जो आपका लखनऊ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question who was the first women climbed Mount Everest in India. देख लीजिए भारत में पहली महिला माउंट एवरेस्ट में चढ़ी थी और कौन थे, सबसे पहले कौन थे बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन ए को चुना, बचेंद्री पाल को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन ए होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which acid is present in tamarind. देख लीजिए इमली में कौन सा एसिड मौजूद होता है, बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन, देखता हूँ कौन कौन बच्चे इसका राइट आंसर दे पाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन सी को चुना, टार्ट्रिक एसिड को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा option C is the right answer. Next question देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the revolver was invented by. देख लीजिए जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, question very very important question, बहुत ज्यादा बार पूछा गया एक क्वेश्चन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दीजिए, रिवॉल्वर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था, बता दीजिए। चलो ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन डी को चुना, सैमुअल कोल्ट को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मिनामाटा डिजीज कॉस्ट बाय, देख लीजिए मिनामाटा किस के लिए होता है, जो मिनामाटा रोग होता है वो किसके लिए होता है, बता दीजिए चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों मिनामाटा होता है, बताओ आयरन, कॉपर, मरकरी, एल्यूमिनियम किसके कारण होता है? तो दोस्तों ये मिनामाटा होता है ऑप्शन सी मरकरी, पारा के आपका दूषण के कारण मिनामाटा रोग होता है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले हमारा Shri mahalaxmi COMMANDO ACADEMY में जो आपका नया बैच है वो स्टार्ट हो गया है। कोई कर्नाटका का बच्चों या ऑल इंडिया का कोई बच्चों है तो वो आ सकते हो हमारा एकेडमी में। तो दोस्तों अच्छा तरह फिजिकल करना चाहते हो जो बच्चा वो हमारा इसी एकेडमी में आ सकते हो। हमारा एकेडमी आपका ए आर ओ बेलगाम के अंदर पड़ता है, जो कर्नाटका के अंदर। तो दोस्तों महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या तमिलनाडु, कोई भी ए आर ओ से हो या कोई भी स्टेट से हो, हमारा यहाँ पे आ सकते हो। तो दोस्तों अधिक जानकारी के लिए यहाँ पे कॉल कीजिए। ये एक ब्लैक कमांडो आपका कैट कमांडो है, यही आपका सुरेश सर आपका ट्रेनिंग दियाता है, बहुत ही ज़बरदस्त ट्रेनिंग होता है। तो दोस्तों हमारा एकेडमी में कोई बच्चे आना चाहते हो तो इसी नंबर पे कॉल कीजिए, कॉल टाइम अवेलेबल है, जब मन चाहे कॉल करके आ सकते हो। तो दोस्तों मेंटली, फिजिकली, मेडिकली कोई बच्चे को हाइट बढ़ नहीं बढ़ रहा है, नौकरी का प्रॉब्लम है, सांस फूल रहा है, उसके लिए तो हमारा ज़बरदस्त एनर्जी कमांडर के ट्रेनिंग दिया जाएगा। तो दोस्तों जो बंदा आना चाहते हो जरूर इसी नंबर पे कॉल करके आ सकते हो। बहुत ही अच्छा तरह खाना, रहना, सोना सभी मिलता है यहाँ पे। तो दोस्तों जरूर आ जाइए हमारा एकेडमी में, आपका स्वागत है हमारा एकेडमी के तरफ से। जो बंदा आना चाहते हो जरूर इसी नंबर पे कॉल करके अधिक जानकारी ले लीजिए। तो दोस्तों आपका बात होगा एनएसजी कमांडो, यही कमांडो के साथ आपका बात होगा, कॉल करोगे तो कॉल करके आप आ जाइए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question seven number question is essential in soil for plant grow. देख लीजिए पौधे की वृद्धि के लिए मिट्टी में आवश्यक है, मिट्टी में क्या मौजूद आवश्यक है बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों एक पौधे है, मान लीजिए पौधे मिट्टी के अंदर जो आपका नाइट्रोजन है ये आपका बहुत ज़्यादा लेता है तभी एक ग्रो होता है। तो ऑप्शन तो आप देख लिया होगा, ऑप्शन ए होगा सही आंसर, नाइट्रोजन होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नया बैच चालू हो गया है, अभी बच्चे आ रहा है एक दो एक दो करके। तो दोस्तों जो बंदा आना चाहते हो जरूर आ जाइए हमारा एकेडमी में। बहुत ही अच्छा तरह आपका Agniveer, कोई भी स्टेट का हो, Agniveer, I T B P, S S B, B S F, कोई भी तैयारी कर रहे हो आपके लिए सभी अवेलेबल है, जरूर आइए। अच्छा तरह फिजिकल कीजिए, अच्छा तरह एग्जाम के लिए तैयारी कर दीजिए। सभी बात उसी नंबर पे होगा, डिस्क्रिप्शन में भी नंबर है, लास्ट में नंबर देखा दूंगा, उसी नंबर पे कॉल करके आ जाइए आप। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इलेक्ट्रिक बल्ब।
जो लाइट बल्ब है उसके अंदर कौन से गैस भरी जाता है, बता दीजिए। Electric light bulb are filled with, देख लीजिए इसका राइट आंसर बता दीजिए। ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, आर्गन, हाइड्रोजन, क्या होगा राइट आंसर बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन सी आर्गन को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the percentage of carbon dioxide in air. देख लीजिए हवा में कितना प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड है, बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों चारों ऑप्शन में इसका राइट आंसर क्या होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन बी को चुना जीरो जीरो थ्री परसेंट को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा। और अभी कोई कोई ओरिजिनल पेपर में देखा जा रहा है आपका zero point four percent, zero zero four percent भी रह रहा है। तो दोस्तों ये दोनों से कोई एक आपका ऑप्शन में मिल गया, आपका है आपका जीरो जीरो थ्री परसेंट रहेगा या जीरो जीरो फोर परसेंट रहेगा, दोनों से एक रहेगा। तो आप अच्छा तरह इसका राइट आंसर दे दीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, electric current is measured by, देख लीजिए विद्युत प्रवाह का डैश के दोबारा मापा जाता है, बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन सी को चुना, एम्पेयर को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन सी होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, बारह number question, very very important question आपके एग्जाम के लिए। Which of the following acid is used in a car battery. देख लीजिए निम्नलिखित में कौन से अम्ल कार बैटरी में यूज किया जाता है। जो कार का जो बैटरी होता है ना, सभी बच्चों देखा कार का जो बैटरी होता है उसके अंदर कौन से अम्ल यूज किया जाता है, एसिड यूज किया जाता है, बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन बी को चुना, H two S O four को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा सही आंसर, सल्फ्यूरिक एसिड भरा जाता है कार का बैटरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which is also known as Punjab Kesari. देख लीजिए किसको पंजाब केसरी नाम से जाना जाता है, बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन डी को चुना, लाला लाजपत राय को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, चौदह नंबर क्वेश्चन है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कोई भी ओरिजिनल पेपर आप उठाओ तो ये क्वेश्चन आपका मिल जाता है, कैपिटल ऑफ हिमाचल प्रदेश। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है, बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दीजिए, हिमाचल प्रदेश का राजधानी का नाम क्या है बताओ। देखता हूँ कौन कौन बच्चे इसका राइट आंसर दे पाता है। तो दोस्तों ऑप्शन डी होगा सही आंसर, शिमला होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which gas is known as fuel of future. देख लीजिए 16 अक्टूबर में जो एग्जाम हुआ था Agniveer का पहला एग्जाम, वहां पे पूछा गया था क्वेश्चन। तो दोस्तों किस गैस को भविष्य का ईंधन कहा जाता है, बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन ए को चुना, हाइड्रोजन को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the capital of India shift from Calcutta to Delhi. देख लीजिए भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुआ था, कब हुआ था बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन बी को चुना, 1911 को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा 1911 में आपका कलकत्ता से लेकर दिल्ली कैपिटल चला गया था, ऑप्शन बी होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, which of the following rivers falls in Arabian Sea. देख लीजिए निम्नलिखित में कौन सा नदी अरब सागर में गिरती है, बता दीजिए। चार ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन ए को चुना, नर्मदा रिवर को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the oldest city in the world. देख लीजिए दुनिया का सबसे, जो विश्व का सबसे पुराना शहर है उसका नाम बता दो, बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन सी को चुना, एथेंस को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों 19 नंबर क्वेश्चन है, very very important question, which is the largest egg laying bird. देख लीजिए सबसे बड़ा अंडे देने वाला पक्षी कौन सा है बता दीजिए। और दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी ये भी आता है आपका एग्जाम में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन सी ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा सही आंसर। तो दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी का नाम क्या है, वो आपका शुतुरमुर्ग है। और सबसे बड़ा अंडे देने वाला पक्षी कौन है, वो भी शुतुरमुर्ग है। और सबसे छोटा पक्षी ये भी आता है, वो हमिंग बर्ड है, ये भी जानकारी रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों 20 नंबर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन जो बंदा का आ गया वो Agniveer बन गया, 100% श्योर है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों आर्मी डे सेलिब्रेटेड इन, देख लीजिए सेना दिवस कब मनाता है बता दीजिए। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लीजिए, 15 जून, 15 जनवरी, 21 जुलाई, 1 दिसंबर। इसका राइट आंसर बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो बंदा ऑप्शन बी को चुना, 15 जनवरी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा सही आंसर। तो दोस्तों 20 क्वेश्चन कैसे लगा जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। और जो बंदा हमारा एकेडमी में आना चाहते हो जरूर इसी नंबर पे कॉल करके आ जाइए, स्क्रीनशॉट कर लीजिए, यही आपका सुरेश सर से बात होगा। NSG black cat commando जो आपका रिटर्न कमांडो है उसके बहुत ही ज़बरदस्त तैयारी कर देंगे आपका एग्ज़ाम के लिए, आपका फिजिकल के लिए। हंड्रेड में हंड्रेड प्रतिशत आप एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा, फिजिकल क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों जो बंदा लेना आना चाहते हो हमारा एकेडमी में, जरूर इसी नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, सभी जानकारी इसी नंबर पे मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए कॉल कीजिए। और हमारा तो चैनल है, वीडियो देख रहे हो आप हमारा किस तरह एक्सरसाइज कराया जाता है। कोई भी मेडिकल का इशू है आपका, आ जाइए, हमारा सभी मेडिकल का ट्रीटमेंट कराया जाता है यहाँ पे। तो दोस्तों जरूर आ जाइए और अच्छा तरह तैयारी कर लीजिए। थैंक यू, जय हिंद।
फर्स्ट सेकंड में फर्स्ट सेकंड में देखिए देखिए देखिए। Four forty eight first first second. पाँच के अंदर बहुत लोग आ चुके हैं आज। बहुत ज़बरदस्त, खतरनाक, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चल।